हलो नमस्ते मेरा नाम डॉक्टर प्रियंका सावकार नवले हैं मेरा क्लीनिक देकें डेंटल क्लीनिक ये पूने के एफसी रोल पे लोकेटर है आज का जो वीडियो में बना दी हो अस्पेशली मेरे पेशन्ट के लिए जिन में हमने ब्रेस्स लगवाए है ऐसे बहुत बार व को हमें पूछते कि कौन सा फुर्स्टफ खाना चाहिए और कौन सा नहीं खाना चाहिए तो आज मैं बात करूंगी इसी बारे में तो पहले में बात करूंगी कौन सा फुर्स्टफ नहीं खाना है अगर आपके मूं में ब्रेस्स लगे हुए है तो आपको हार्ड स्टिकी औ बहुत सारे चॉकलेट और एसी जो भी चीज़े आ सकता है यह सब फूर्स्टफ आपको आपको करना है क्रण्ची फूर्स्टफ की जब मैं बात कर रही हूं तो उसमें आते हैं पॉपक्वान साते हैं उसके बाद पापड वगेरा वैसे चीज़े आती हैं या कुरकुरे ऐसे क्रण्ची फूर्स्टफ में आता है तो आपको यह तीनो टाइप का फूर्स्टफ अवोइड करना है बहुत बार पेशन किये भी बोलते हैं कि मुझे जैसे ड्राइफ रूट्स खाने की आदत है तो वो काफी हाड होते तो मैं कैसे खाया करो आपको कौन सा भी फूड आइ जैसे पीरू जैसे सीड्स वाले जो भी फूर्स होते हैं उनमें से सीड्स हटा दो और उसके बाद आप वो खा सकते हो फिर उसके बाद और एक चीज होती है जैसे बहुत सारे पेशन को मैं बोलती हूँ जब तब आपको ब्रेस का आइडिया नहीं आता तब तक आप सब फ ब्रेस का आइडिया नहीं लगता है कि कैसे मुझे खाना चबाना है उसके बाद आपके रेगिलर ड्राइव सब्जी पे शिफ्ट हो सकते हो ओप इस वीडियो द्वारे आपको आइडिया होगा कि ब्रेस के साथ खाना कैसे खाना है प्लीज मेरा चैनल लाइक करो सब्स्रा झाल झाल